हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने चैनल Study Maker.99 में। तो दोस्तों आज क्लास में हम कुछ आगे के प्रश्न करने वाले हैं, यानी कि फर्स्ट वीडियो इसकी अपलोड हो गई है। उस वीडियो में आपको बाकी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो प्रीवियस ईयर करवा दिए थे, लेकिन उससे आगे भी कुछ क्वेश्चन बच रहे थे, वो वीडियो लंबी हो रही थी, इसलिए इस वीडियो में उनको हम कंफर्म कंप्लीट देख लेंगे सही उत्तर के साथ। तो इस वीडियो का पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है। अगर सभी क्वेश्चन है कि आपको जिस क्वेश्चन को भी आपको आंसर आता है या पता है तो कमेंट बॉक्स में आप इस वीडियो के आंसर देखने पहले ही बता सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, किस गायिका को सुर की रानी कहा जाता है? बहुत ही मधुर, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन ही जैसे एस एस सी जी डी और S S C G L में पूछे जाते हैं, सी एच एस एल में आने की संभावना है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर आपके सामने लिख दिया गया, उसका राइट आंसर है सुर की रानी, गायकी की महारानी लता मंगेशकर को ही सुर की रानी कहा जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न था जो आपने कंप्लीट कर लिया है। इसी प्रकार के प्रश्न आपको आगे को देखने को मिलेंगे जो कि बार-बार पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो का दूसरा क्वेश्चन आपके नीचे सामने लिख दिया गया है, अगर इसका भी आपको आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में आपको बताना ना भूलना है। तो इसमें लिखा है भारत की भारत की पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? दोस्तों भारत की पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? महत्वपूर्ण प्रश्न था, बार बार पूछा गया था, इसको हमने आपको कंप्लीट करवा दिया है। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा आलम आरा। क्या हो जाएगा? आलम आरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको एस एस सी जी डी में देखने को मिलते हैं, जो आपको क्वेश्चन कंप्लीट कराए जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने है। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है, फेसबुक की स्थापना कब हुई थी? जो आप डेली यूज करते हैं, तीन से चार घंटे फेसबुक चलाते हैं, उनका अगर आपको स्थापना दिवस यानी कि सन आपको नहीं पता तो आपको कुछ नहीं पता। तो यहाँ पे आप कंफर्म करेंगे कि दो हज़ार चार, कब? दो हज़ार चार में फेसबुक की स्थापना करा दी गई थी। महत्वपूर्ण प्रश्न, I hope कि आपने यहाँ तक वीडियो देखा है, तो आगे भी आप जरूर चलिए, आगे आपको और महत्वपूर्ण प्रश्न मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो के आगे के इनके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोशिका का इंजन किसे कहते हैं? क्या कहते हैं? कोशिका का इंजन किसे कहा जाता है वो आपको बताना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आंसर आपके सामने लिखा है माइटोकॉन्ड्रिया को। क्या कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है कोशिका का इंजन। इस प्रकार के क्वेश्चन जो कि कुछ आपको महत्वपूर्ण होते हैं वो सभी हमें यहाँ पे क्लियर करवा रहे हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब जरूर से करके जाना है दोस्तों आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
महत्वपूर्ण प्रश्न है, इन इस प्रकार के प्रश्नों को बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें लिखा गया है कि महलों का शहर किसे, महलों का शहर किसे कहा जाता है। महलों का मतलब यानी कि जिस शहर में सबसे ज़्यादा ऊंची ऊंची बिल्डिंग महल टाइप के दिखते हैं, महल ज़्यादा हैं जिस शहर में, उनको नाम धर दिया महलों का शहर, वो आपको बताना है। तो उसको किसे कहा जाता है, वो साफ आपके सामने दिख रहा है, कोलकाता को। क्या कह सकते हैं, कोलकाता को कहा जाता है महलों का शहर। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो वहाँ पे कुछ क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण थे वो हमने सोचा कि आपको क्लियर करवा देते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे हम देखेंगे विश्व का विश्व का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? विश्व का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो विश्व का सबसे छोटा पक्षी होता है हमिंग बर्ड। क्या होता है? हमिंग हमिंग बर्ड इस प्रकार का होता है, जो कि आपको देख सकते हैं। आप यदि गूगल पर सर्च करेंगे हमिंग बर्ड पक्षी विश्व का सबसे छोटा, तो इसकी आपको फोटो दिख जाएगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न बार बार पूछा जाता है, एक बार इसकी वीडियो आप जरूर से देखें। और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐसे प्रश्न आपको बार बार देखने कहीं नहीं मिलने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर से बने रहें आप। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारत की राष्ट्रीय प्रतीक, जो आपका भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है उसके सत्यमेव जयते में कितने मुख हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये पेपर में आए या ना आए, लेकिन आपकी दिनचर्या में क्वेश्चन कोई भी पूछ सकता है आपसे। या एक टीचर है या एक अच्छे स्टूडेंट है तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चन आना ही चाहिए। जी सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन पेपर में सिंपल क्वेश्चनों को भी रखा जा सकता है, इसलिए हम आपको क्लियर करवा रहे हैं। क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय प्रतीक सत्यमेव जयते में कितने मुख हैं, वो आपको बताना है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा चार। कितना हो जाएगा? चार इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इस प्रकार के क्वेश्चन SSC जीडी में, एसएससी सीएचएसएल में पूछे जाने हैं। जो हम आपको कुछ क्वेश्चन है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए हम आपको कंफर्म करवा रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करके जाना है दोस्तों। यहाँ पे हम आपको बता दें कि आपको रोज़ आपको आठ रोज़ आपको आठ पी एम पर, कब है? रोज़ आठ पी एम पे आपको यहाँ पे एसएससी जीडी के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जीडी के, जी के, जीएस के, वो मिलते हैं। और अगर हम बात करें कि मैथ की, तो मैथ की क्लास आपको रोज़ चैनल पर, इसी चैनल पर शाम को यानी कि रात में आठ बजे, कितने की, आठ पी एम पर, आठ पी एम पे आपको मैथ के जो क्वेश्चन हैं वो अपलोड कराए जाते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके चलें। और रोज़ सुबह कितने, रोज़ सुबह आपको रोज़ सुबह आपको आठ पी एम ए एम पर, कितने पर? आठ ए एम पे आपके लिए इस चैनल पर रीजनिंग की क्लास अपलोड कराई जाती है। तो इन सभी वीडियो को देखना ना भूलें, महत्वपूर्ण वीडियो, यहाँ पर आपको जीनियन कंटेंट मिलता है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन जो आपके सामने है, फिल्म एक्टर, फिल्म एक्टर की बात है, फिल्म एक्टर अनुपम खेर का पूरा नाम क्या है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। जो आपके एक्टर हैं अनुपम खेर, आपने सभी ने उनको देखा होगा, तो उनका फुल नेम अभी किसी को नहीं पता है, सिर्फ उन्हें अनुपम खेर के नाम से जाना जाता है, जो कि ला फर्स्ट लेटर उनके नाम का और लास्ट शब्द वो मिलकर अनुपम खेर। लेकिन उनका पूरा नाम की अगर हम बात करें तो उनका पूरा नाम होता है अनुपम पुष्करनाथ खेर। क्या होता है? अनुपम पुष्करनाथ खेर उनका रियल नाम है, जो कि महत्वपूर्ण था क्वेश्चन, यहाँ पे आपने कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम तो आप देखेंगे कि उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी के बीच, कब से? उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी के बीच भारत के प्रधानमंत्री कौन रहे? उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ के नवासी के, उन्नीस सौ चौरासी नवासी के बीच। तो अगर हम बात करें उत्तर की तो राजीव गांधी, राहुल गांधी जी के पिताजी राजीव गांधी उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी के बीच प्रधानमंत्री रहे हमारे भारत देश के। ये गर्व वाली बात है, अब को इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था तो हमने आपको कंप्लीट करवा दिया है। अगर इसी प्रकार के आप क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो अभी के अभी आप चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लें। बेल आइकन को प्रेस इसलिए किया जाता है कि वीडियो, वीडियो अपलोड हो समय पर तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए और आप सबसे पहले वीडियो देख लें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर भी कर सकें, इसलिए होती है तो बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लें सब्सक्राइबर के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंदिरा पॉइंट भूमध्य रेखा से कितनी दूरी है? इंदिरा पॉइंट जो आपका होता है उससे भूमध्य जो रेखा आपकी है उससे कितनी दूरी है, दूर है वो आपको बताना है। इंदिरा पॉइंट से भूमध्य रेखा कितनी दूर है, तो यहाँ पे देखिए साफ साफ आपको बड़े बड़े अक्षरों में आंसर के रूप में लिखा है सात आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। कब है? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूरी पर है आपका इंदिरा पॉइंट से भूमध्य रेखा। महत्वपूर्ण प्रश्न थे, कुछ क्वेश्चन आपके कंप्लीट किए हैं, आगे वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें और क्वेश्चन भी आपको क्लियर करवा दिए जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो भारत कौन सा राज्य, साफ साफ लिखा है, पहला क्वेश्चन आपके सामने ऊपर नोट आपको लिख दिया गया है, पहला सॉरी कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी राज्य के सात बहनों का भाग नहीं है? यानी कि उत्तर प्रदेश का जो ऊपरी हिस्सा है आपका उत्तरी पूर्व जिसे बोला गया है, वो राज्य के सात बहनों का जो है, सात बहनों किसे कहा जाता है? तो सात बहनें कहा जाता है, जो कि आपके भारत के पूर्वी साइड यानी कि बिहार से आगे आप जाएंगे तो वहाँ पे मिलेगा कौन कौन सा? अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, दिसपुर, नागालैंड, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, त्रिपुरा, इस टाइप के जो आपके सात, उसको पूरा एक लेयर को सात बहनें कहा जाता है। क्या जाता है? सात बहनें उनको कहा जाता है। कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलते हैं। जी हमारी भारत की, जी हमारा सिक्किम का, यहाँ से बिहार टाइप का, तो यहाँ पे जो आपके राज्य हैं जी यहाँ से यहाँ तक जो पूरे राज्य आपको सात बहनों के रूप में देखे जाते हैं। तो उनमें से हम बता दें कि कौन सा राज्य नहीं है, तो उत्तर में लिखा है कम और पश्चिम बंगाल। इस प्रकार के क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो लिखा है केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है, वो किस द्वीप पर स्थित है? सामने का उसके द्वीप के आगे का क्वेश्चन आपको नहीं दिख रहा है तो हम बता दें वहां पे लिखा है किस द्वीप पर स्थित है, स्थित है लिखा है, तो वो आपको बताना है दक्षिण अंडमान पर लिखा। हम आपको बता दें कि अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह होता है वो कितने सात लेयर में बटा है, उसमें से एक है दक्षिण अंडमान। तो आपकी राजधानी है जो पोर्ट ब्लेयर, वो इस पर ही स्थित है। जी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम तो आर ओ एम का मतलब रोम, जो आपकी कंप्यूटर लैपटॉप मोबाइल में होती है रैम और रोम। कंप्यूटर का क्वेश्चन है रैम और रोम, तो उसमें होता है तो रोम, आर ओ एम का पूरा नाम क्या है वो आपको बताना है। तो राइट आंसर आपके सामने लिखा है रीड ओनली मेमोरी। सभी को पता होगा, सिंपल क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, कंप्यूटर के भी क्वेश्चन में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं। तो देखिए नीचे अगर रैम की रोम की बात आई तो रैम की भी बात आनी चाहिए। तो दोनों क्वेश्चन कंप्यूटर के यहाँ पे डाल दिए गए हैं, महत्वपूर्ण थे इसीलिए तो दोनों क्वेश्चन को कंप्लीट जरूर से करेंगे। पहला है रोम का पूरा नाम, तो आपने देख लिया रीड ओनली मेमोरी। नेक्स्ट है राम रैम, ठीक है। देखिए इसमें ओ का अंतर है, इसमें आपको ए का, एक एक शब्द का अंतर है। तो रैम क्या है? Random access memory, random access memory और रीड ओनली मेमोरी, दो प्रकार के आपके होते हैं जो आपने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर कभी आपको इस टाइप के देखने को मिलते हैं तो आप बता तो सकते हैं। इस प्रकार से वीडियो को अंत तक जरूर से देखते रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सावन के महीने में, सावन के महीने में प्रमुख त्योहार कौन सा होता है? सावन का महीना आपको पता है कि आपका मार्च और अगस्त के अप्रैल के बीच में आता है, तो वो होता है रक्षाबंधन, जो कि भाई और बहन का पवित्र जो बंधन होता है वो माना जाता है। तो उसको बता दें आपके सावन के महीने में कौन सा त्यौहार आता है, तो वो आपको साफ साफ पता चल रहा है कि रक्षाबंधन। महत्वपूर्ण प्रश्न थे सभी के सभी। I hope कि अभी तक अपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल को अगर लाइक, वीडियो को सब्सक्राइब लाइक नहीं किया है तो उसको आप ज़रूर से ज़रूर जल्दी से जल्दी कर दें, क्योंकि बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ही आवश्यक है क्वेश्चन पाने और देखने के लिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ताजमहल, ताजमहल किसकी याद में बनवाया गया? हम आपको बता दें कि इस क्वेश्चन को बच्चा बच्चा को इसका राइट आंसर पता होगा, क्योंकि महत्वपूर्ण प्रश्न सभी को आता है इस प्रकार के प्रश्न। तो इसमें लिखा है कि ताजमहल किसकी याद में बनवाया गया था, तो साफ साफ उत्तर में नीचे लिखा है मुमताज की याद में बनवाया था। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और बन सकता है, तो किसने बनवाया था, तो वो बनवाया था अकबर ने। किसने बनवाया था? शाहजहां, अकबर, शाहजहां है, शाहजहां ने बनवाया था मुमताज की याद में। अकबर और शाहजहां दोनों पुत्र हैं, यानी कि बाप बेटे हैं, तो इस प्रकार से उनकी भी आती है बारी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो रात में, रात में पेड़ के नीचे सोना क्यों हानिकारक है? महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपके लिए लाभदायक भी प्रश्न है, क्योंकि ऐसा प्रश्न आपके सामने जीवन में आ सकता है। रात में पेड़ के नीचे क्यों सोना हानिकारक है? तो यहाँ पर उत्तर का हम पता करेंगे तो क्योंकि रात, क्योंकि रात में सोने की, रात के समय कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा जाता है। छोड़ते हैं कौन? पेड़, इसलिए हानिकारक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, सबसे ज़्यादा क्रिकेट विश्व कप किस देश ने जीता? सबसे ज़्यादा जो क्रिकेट फील्ड में अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा विश्व कप मतलब विश्व की जो मेन ट्रॉफी होती है वो किस देश ने जीती सबसे ज़्यादा, वो आपको बताना है। हमने आपको पहले ही बताया था, अगर जिस क्वेश्चन का आपका आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में आप उस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। अगर नहीं आता है तो बस वीडियो को अंत तक बने रहें, हम आपको हर एक क्वेश्चन का क्लियर क्लियर आंसर बताने वाले हैं। तो इस क्वेश्चन के भी आंसर आपके नीचे अगर देखेंगे तो पता चलेगा ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रेलिया ने विश्व क्रिकेट के विश्व कप किससे जीते, सबसे ज़्यादा जीते हैं ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? किसकी? मुगल वंश की स्थापना किसने की थी वो आपको बताना है। तो साफ साफ उत्तर के रूप में आपको लिखा है बाबर ने। किसने की थी? बाबर जो शासक था उसने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यदि राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र देना चाहे तो वे अपना त्याग पत्र किसे देंगे? यानी कि राष्ट्रपति अगर कभी सोचे कि हमें अपने पद पर निर्भर अब नहीं रहना है, हमें अपना पद छोड़ना है, तो वो किसको दें उसमें बता सकते हैं। तो उपराष्ट्रपति आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर क्वेश्चन आपको पसंद आते हैं इस वीडियो के तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करते चलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के लिए वंदे मातरम।